नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand में सुखाड़ राहत योजना के तहत 30 नवंबर तक करना है आवेदन, लेकिन नहीं खुल रही साइट। सुखाड़ राहत योजना के तहत राहत के लिए किसानों को ऑनलाइन निबंधन कराने में परेशानी हो रही है। किसान एक रुपये टोकन मनी लेकर 30 नवंबर तक ऑनलाइन कराना है, लेकिन किसानों को आवेदन कराने में समस्या आ रही है। आवेदन कैसे करें? कई बार साइबर कैफे जा रहे हैं, लेकिन साइट ही नहीं खुल रही। किसानों की चिंता बढ़ गई है कि आवेदन नहीं कर पाए तो राहत कैसे मिलेगी। इस योजना के तहत राज्य सरकार ने प्रति किसान पैंतीस सौ रुपये देने की घोषणा की है। किसानों को उनतीस दिसंबर से राशि मिलेगी। बता दें, मंत्री बादल पत्रलेख ने शनिवार को विभिन्न जिलों के उपायुक्तों के साथ बैठक कर अभियान को गति देने का निर्देश दिया था। पूरे राज्य में तीस लाख से अधिक किसानों को राहत देने का लक्ष्य है। किसानों को पैंतीस सौ रुपये प्रति राशन कार्ड राहत के रूप में सरकार देगी। आपको बता दें कि जिन किसानों ने पूर्व में फसल राहत योजना के तहत आवेदन दिया है, उनको भी एक रुपये का टोकन कटाना होगा। किसानों को लैंड पोजीशन सर्टिफिकेट लेने की ज़रूरत नहीं है। हल्का कर्मचारी से सत्यापन भूमि के आधार पर ही राशि का भुगतान कर दिया जाएगा। भूमिहीन किसान भी इस योजना का लाभ ले सकते हैं। Jharkhand के अट्ठाईस हज़ार नौ सौ पैंतालीस शिक्षकों को दिया जाएगा टैबलेट। Jharkhand के प्राथमिक शिक्षकों के अट्ठाईस हज़ार नौ सौ पैंतालीस शिक्षकों को टैबलेट दिया जाएगा। टैबलेट खरीदने के लिए स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने टेंडर निकाल दिया है। पहली से पाँचवीं कक्षा के बच्चों को पढ़ाने वाले इन शिक्षकों को दिसंबर के अंत तक टैबलेट दे दिया जाएगा। इसके माध्यम से शिक्षक जहां ऑनलाइन हाजिरी तो बना ही सकेंगे, वे बच्चों को डिजिटल शिक्षा भी देंगे। बता दें, केंद्र सरकार ने प्राथमिक स्कूलों के इन शिक्षकों को टैबलेट देने के लिए दस दस हज़ार रुपये का प्रावधान किया है। राशि राज्य सरकार को दी गई है। इसके बाद शिक्षा विभाग ने इसी आधार पर टेंडर निकाला है और विभिन्न कंपनियों से प्रस्ताव मांगा गया है। टेंडर में जिस कंपनी की प्रति टैब की कीमत सबसे कम होगी, उन्हें टैबलेट की आपूर्ति का निर्देश दिया जा सकेगा। भारत जोड़ो यात्रा में राहुल के साथ शामिल हुए Jharkhand कांग्रेस के नेता। मंगलवार सुबह छह बजे इंदौर में भारत जोड़ो यात्रा की शुरुआत सांवेर से हुई है। राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा में Jharkhand कांग्रेस के नेता शामिल हुए। मंत्री, विधायक समेत 50 कांग्रेस नेताओं का जत्था भारत जोड़ो यात्रा में शिरकत कर रहा है। बता दें, मंगलवार को मध्य प्रदेश के इंदौर में भारत जोड़ो यात्रा में राहुल गांधी के नेतृत्व में प्रातः छह बजे से ही यात्रा की शुरुआत सांवेर से हुई, जिसमें Jharkhand कांग्रेस के प्रभारी पूर्व सांसद अविनाश पांडे, प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष राजेश ठाकुर, विधायक दल के नेता आलमगीर आलम, Jharkhand सरकार स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता, कृषि मंत्री बादल पत्रलेख, जेएमएम कोटे के मंत्री मिथिलेश ठाकुर के साथ साथ भारत जोड़ो यात्रा कार्यक्रम के Jharkhand संयोजक पूर्व केंद्रीय मंत्री सुबोध कांत सहाय समेत कांग्रेस विधायक और पार्टी के नेताओं ने हिस्सा लिया है।
जमशेदपुर में पहली बार दिव्यांगों के लिए जॉब फेयर का आयोजन। चेशायर डिसेबिलिटी ट्रस्ट और सबल सेंटर के संयुक्त तत्वाधान में 30 नवंबर को पहली बार दिव्यांगों के लिए जॉब फेयर का आयोजन किया जा रहा है। साकची स्थित सबल सेंटर में सुबह 10 बजे यह मेला शुरू होगा। बता दें, चेशायर डिसेबिलिटी ट्रस्ट के राजकुमार सिंह और सैयद नजरुल्लाह ने बताया है कि दिव्यांगों को सशक्त बनाना इस मेला का उद्देश्य है। इसमें पाँच कंपनियाँ Jeevan bank, Sai enterprises, Vishwakarma enterprises, Aegis और कनेक्ट हिस्सा ले रही है, जो 100 दिव्यांगों को रोजगार का मौका देगी। Jharkhand शिक्षा परियोजना में नए सिरे से होगी रद्द हो चुके चार विज्ञापनों के लिए बहाली। Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद ने विभिन्न पदों पर होने वाली बहाली के लिए निकाले गए चार अलग अलग विज्ञापन पिछले दिनों रद्द कर दिए गए थे। अब उनके लिए नए सिरे से एक साथ बहाली की जाएगी। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव के रवि कुमार ने त्रुटियों को दूर कर शीघ्र नियुक्ति प्रक्रिया शुरू कराने का आदेश पार्षद को दिया है। उनके आदेश पर अगले माह इन पदों पर नए सिरे से नियुक्ति प्रक्रिया शुरू की जाएगी। Jharkhand में बिजली संकट के बीच बड़ा ऐलान। राजधानी Ranchi समेत Jharkhand के हर हिस्से में जारी बिजली संकट के बीच बकाया बिल की वसूली का फरमान ऊर्जा वितरण निगम ने जारी कर दिया है। विभिन्न विद्युत आपूर्ति क्षेत्रों में हाई टेंशन और अन्य सभी उपभोक्ताओं से बकाया वसूलने में तेजी लाई जाएगी। उल्लेखनीय है कि बिजली वितरण निगम ने Jharkhand सरकार से बकाया चुकाने के लिए 500 करोड़ रुपए की तत्काल मांग की है। इस पर अभी तक निर्णय नहीं हो पाया। संभावना है कि मंगलवार को इसे लेकर उच्च स्तरीय बैठक होगी। इसी बीच सोमवार को निर्देश जारी किया गया है कि लंबे समय से बकाया भुगतान नहीं करने वाले उपभोक्ताओं का कनेक्शन काटकर बकाया वसूला जाएगा। बिना लाइसेंस वाहन चलाने वालों के खिलाफ चलेगा अभियान। सड़क दुर्घटना थमने का नाम नहीं ले रही है। रोज लोग बीच सड़क पर हादसे का शिकार हो रहे हैं। लगातार हो रही मौतें झकझोर रही है। इसे देखते हुए सड़कों के निर्माण, सुविधाओं व सुरक्षा व्यवस्था की समीक्षा के लिए राष्ट्रीय अभियान इन दौड़ती भागती सड़कों पर शुरू की गई। इस दौरान जिलों की लगभग 300 किलोमीटर सड़कों की पड़ताल की गई, जिसमें खामियों का आकलन किया गया। परिणाम सुखद नहीं रहा। कहा जा सकता है कि लगभग पूरा सिस्टम ही ध्वस्त है। न वाहन चलाने वाले लोग सड़क सुरक्षा के नियमों का पालन कर रहे हैं, न ही इसे पालन कराना जिनकी जिम्मेदारी है। हजारीबाग में डीएसपी के घर में चोरी। हजारीबाग जिले के गली मोहल्ले में चोरी की घटना को अंजाम दे रहे चोर अब सीधे पुलिस पदाधिकारी के घर प्रवेश करने लगे हैं। रविवार रात चोरों ने प्रशिक्षु डीएसपी रोहित सिंह के फ्लैट में हाथ साफ कर दिया है। डीएसपी का आवास हजारीबाग शहर के सबसे सुरक्षित समझे जाने वाले जुलू पार्क स्थित सक्सेस जोन कोचिंग अपार्टमेंट के प्रथम तला में है। चोरी की घटना का खुलासा संध्या करीब चार बजे से पाँच बजे हुआ, जब डीएसपी का दरवाजा खुला देखकर संदेह हुआ।
काफ़ी देर प्रतीक्षा के बाद आसपास के फ्लैट मालिकों ने इसकी सूचना पुलिस को दी। डीएसपी रोहित सिंह अभी प्रशिक्षण में गए हैं और परिवार के लोग रविवार की छुट्टी होने के कारण गांव गए हुए थे। पल्स हॉस्पिटल का नाम परिवर्तन भवन कर दे सरजू राय। मनरेगा घोटाला और मनी लॉन्ड्रिंग केस की आरोपी Jharkhand की निलंबित खान सचिव पूजा सिंघल की चल और अचल संपत्ति ईडी जब्त करने वाली है। ईडी ने इसकी तैयारी शुरू कर दी है। खबरें है कि ईडी अगले हफ्ते पूजा सिंघल सहित उनके पति अभिषेक झा और सीएस सुमन कुमार की भी चल और अचल संपत्ति सीज करेगी। इन संपत्तियों में राजधानी Ranchi के बरियातू में स्थित अत्याधुनिक सुविधाओं वाला पल्स सुपर स्पेशलिस्ट हॉस्पिटल और डायग्नोस्टिक सेंटर भी है। वरिष्ठ विधायक सरजू राय ने इस संबंध में अपनी प्रतिक्रिया दी है। बता दें, विधायक और पूर्ववर्ती रघुवर सरकार में मंत्री रहे वरिष्ठ विधायक सरजू राय ने ट्वीट कर केंद्रीय जांच एजेंसी को एक सलाह दी है। अपने आधिकारिक ट्विटर हैंडल पर सरजू राय ने लिखा है कि पूजा सिंघल की संपत्ति कब्जे में लेने के बाद ईडी चाहे तो पल्स अस्पताल का नाम बदलकर परिवर्तन भवन कर दे। रात भर पति पत्नी में हुआ विवाद, सुबह दोनों का मिला शव। गिरिडीह के जमुआ थाना क्षेत्र के धुरगड़गी गांव में पति पत्नी ने एक ही फंदे से फांसी लगाकर जान दे दी है। मिली जानकारी के अनुसार दोनों की शादी दो वर्ष पहले काफी धूमधाम से हुई थी। घटना की सूचना मिलते ही जमुआ पुलिस मौके पर पहुंचकर दोनों शवों को अपने कब्जे में लेकर छानबीन में जुट गई है। घटना का मूल कारण क्या है यह फिलहाल सामने नहीं आ पाया है। परिजन भी घटना का कारण नहीं बता पा रहे। बताया जा रहा है कि 25 वर्षीय संतोष कुमार वर्मा की शादी 22 वर्षीय पत्नी सुरभि के साथ 2020 में हुई थी। शादी के बाद दोनों की पढ़ाई जारी थी। पति हजारीबाग में रहकर प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी करता था और उसने रेलवे की टीटी की पहली प्रतियोगिता परीक्षा पास भी कर ली थी। एक परीक्षा में और उसे पास करना था। Jharkhand राज्य बाल अधिकार संरक्षण आयोग का गठन। सरकार ने Jharkhand राज्य बाल अधिकार संरक्षण आयोग का गठन कर दिया है। आयोग में छह सदस्य बनाए गए हैं। आयोग के अध्यक्ष काजल यादव को बनाया गया है। बता दें, राज्य सरकार ने Jharkhand राज्य बाल अधिकार संरक्षण आयोग का गठन कर दिया है। समाज कल्याण, महिला एवं बाल विकास विभाग की तरफ से अधिसूचना जारी कर दी गई है। जमशेदपुर के सोनारी की रहने वाली काजल यादव को अध्यक्ष बनाया गया है। आयोग में छह सदस्य भी मनोनीत कर दिए गए हैं। इनमें विकास दोदराजका, उज्जवल प्रकाश तिवारी, सुनील कुमार वर्मा, रुचि मिन्हाज उल हक और डॉक्टर आभा वीरेंद्र के नाम शामिल हैं। Ranchi मेयर आरक्षण का मामला गरम। Ranchi मेयर आरक्षण का मामला अब गरमाने लगा है। अनुसूचित जातियों से जुड़े संगठनों ने मांग की है कि Jharkhand राज्य निर्वाचन आयोग रोटेशन आधारित आरक्षण के साथ ही निकाय चुनाव का नोटिफिकेशन जारी करे।
बता दें, Ranchi मेयर सीट एससी के लिए आरक्षित किए जाने के बाद इसका पुरजोर विरोध रहा है। Jharkhand में निकाय चुनाव में रोटेशन आधारित आरक्षण का मुद्दा गरमाने लगा है। अब तक Ranchi मेयर का पद दलितों के लिए आरक्षित करने से अनुसूचित जनजातियों से जुड़े संगठन गोलबंद हो रहे थे। अब इसके विरोध में अनुसूचित जातियों से जुड़े सामाजिक संगठन भी उतर आए हैं। गढ़वा में मुख्यमंत्री रोजगार सृजन के तहत सैंतीस सौ आवेदन मिले। Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के निर्देश पर स्वरोजगार के लिए मुख्यमंत्री रोजगार सृजन योजना की शुरुआत की गई है। इसका लाभ जरूरतमंदों को मिल रहा है। बड़ी संख्या में युवक युवतियों ने इस योजना का लाभ लिया और स्वरोजगार से खुद को जोड़ा। इसी तरह इस योजना से लोग सपनों की उड़ान भर रहे हैं, लोन लेकर आर्थिक रूप से मजबूत हो रहे हैं। बता दें, आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वारा कार्यक्रम में सबसे अधिक आवेदन सैंतीस सौ छः आवेदन गढ़वा से आए हैं। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.